बोलो शंकर भगवान की जय। श्रावण मास शुरू हो गया है। आप सबको श्रावण मास की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। भगवान शंकर आप सब पर कृपा बरसाएँ। Gyan Gathri की तरफ से हम भगवान शंकर की लीलाओं को सुनाएँगे और बारह ज्योतिर्लिंगों की कथा भी आपको सुनाएँगे। आप सबका प्यार और आशीर्वाद इसी तरह बना रहे। बोलो शंकर भगवान की जय। भगवान शंकर आशुतोष हैं। शिवजी के दरबार में हर एक को प्रवेश मिलता है। ऋषि, देव, दानव और भूत पिशाच भी आते हैं। शिवजी के दर्शन जिस समय चाहो हो सकते हैं। शिव कृपा बिना राम या कृष्ण जी की भक्ति सफल नहीं होती। विष्णु भगवान सत्व गुण के स्वामी हैं, अतः उनका रंग श्वेत होना चाहिए, लेकिन वे श्याम हैं। ऐसा क्यों हुआ? विष्णु काले और शिवजी गोरे। एक नाथ जी महाराज लिखते हैं कि शिवजी सारा दिन नारायण का ध्यान करते हैं और नारायण शिवजी का ध्यान करते हैं, इसलिए शिवजी को श्वेत रंग और नारायण को शिवजी का काला रंग मिला। इस प्रकार ध्यान में ऐसा गुण है कि जो जिसका ध्यान करता है उसे उसका वर्ण मिल जाता है। बोलो शंकर भगवान की जय। सावन के महीने के स्वामी भगवान शिव हैं। इस महीने का संबंध पूरी तरह से भगवान शिव के साथ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि सावन के महीने में ही समुद्र मंथन हुआ था और भगवान शिव ने हलाहल का पान किया था। हलाहल विष के पीने से उनके शरीर में इतनी उग्रता हो गई कि वो सहन नहीं कर सकते थे। तो इसीलिए उस गर्मी को शांत करने के लिए भक्त पूरे सावन के महीने में भगवान शिव को जल अर्पित करते हैं और बेल पत्ती चढ़ाते हैं। बेल पत्ती जो होनी चाहिए वो बिल्कुल साफ सुथरी, बिना छिद्र के कटी फटी हुई नहीं होनी चाहिए। हो सके तो उस पे राम लिख के, जो उसका चिकनी साइड है उसके ऊपर राम लिखें और वो चढ़ाएँ। ऊपर जल की धार जरूर छोड़े। जल की धार के बिना बेलपत्री नहीं चढ़ानी चाहिए। बेलपत्री आप एक चढ़ाइए, तीन चढ़ाइए, सात, पाँच, एक सौ आठ चढ़ा सकते हैं। अगर आपके पास बेलपत्री ज़्यादा नहीं है तो जो चढ़ाई है उसी को धो के दोबारा राम लिख के और वो आप चढ़ा सकते हैं। सावन के महीने में विशेष ध्यान रखना चाहिए। शंकर भगवान की पूजा अर्चन आप करते रहें, इससे आपको शुभ फल मिलता है। ये एक महीने के पूजा से ही आपको एक वर्ष का फल मिल जाता है। इस महीने का इतना महत्व है। बोल शंकर भगवान की जय।